Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. So आज हम आपके लिए एक न्यूमेरिकल की प्रॉब्लम लेके आए हैं। ये किसी ने मुझसे पूछा था कि इसको सॉल्व करके हमें बताइए प्लीज़। तो मैं आपके लिए ये आर्क के ऊपर क्वेश्चन लेके आया हूँ जो आपने मुझसे पूछा था। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम यहाँ पे इसका बेसिक के बारे में जान लेते हैं कि भाई इसमें कौन-कौन से फॉर्मूले यूज होते हैं, कैसे आपको क्वांटिटी फाइंड आउट करनी है। तो डायग्राम से देखते हैं कि आर्क किस तरह की, Semi Circular Arch किस तरह की दिखती है हमें। वैसे आर्क जो होती है बहुत टाइप की होती है, लेकिन यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम सिर्फ Semi Circular Arch के बारे में ही प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो देखिए आर्क जो होती है वो कुछ इस तरह की दिखती है आपको जब जब आप डायग्राम बनाते हैं। तो मैं आपको जो फिजिकल दिखती है वो कैसी होती है वो भी आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो देखिए ये जो होता है, ये जो होता है आपको पता है कि क्या है, ये स्पैन है और यहाँ से लेकर यहाँ पर तक क्या है, ये थिकनेस होती है। स्पैन कितना दिया गया है, टू मीटर दिया गया है। थिकनेस कितनी दी गई है, ये हमारे पास पॉइंट थ्री मीटर थिकनेस दी गई है। एंड इसकी जो विड्थ है कितना भाई चौड़ा है वो पॉइंट चार मीटर है। और यहाँ पे अगर आप इसके रेडियस की बात करेंगे तो रेडियस आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। एंड जो ये होता है यहाँ पर ये मीन रेडियस होता है और ये जो है डॉट लाइन जो बनी हुई है ये एम एल होता है, इनको मीन लेंथ के नाम से जाना जाता है। ये थोड़े बहुत पॉइंट है, इसके अकॉर्डिंग ही आप क्वांटिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं। ये आपको पता होना चाहिए कि भाई आर कौन सा होता है, एम आर कौन सा होता है एंड एम एल कौन सा होता है। तो जब भी आप Semi Circular Arch की क्वांटिटी को फाइंड आउट करते हैं तो उसके लिए दो फॉर्मूले यूज होते हैं। एक तो बहुत ही कॉमन फार्मूला है, कॉमन तो नहीं बोल सकते, इनके इजी फार्मूला है, उससे आप थोड़े ही टाइम में क्वांटिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं। एक बहुत ही लेंथी फार्मूला है, तो हम दोनों को यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि दोनों फार्मूले को कैसे पुटअप करेंगे, कैसे उससे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो हम आपके लिए क्वेश्चन लेके आए हैं। तो ये हमारे पास Semi Circular Arch को आप देख सकते हैं कि किस तरह की दिखती है। अब यहाँ पे जो फिजिकल है देखिए आर्क कुछ इस तरह की दिखती है। तो ये आर्क है। देखिए डिज़ाइन पर्पज़ के लिए भी आपको आर्क बनाते हैं कि भाई हमारा जो घर है बहुत ही अच्छा दिखे, तो उसके लिए भी आर्क बनाई जाती है। तो ये देखिए आर्क कुछ इस तरह की आपको दिखाई देती है। तो अब हम यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन को नहीं, पहले हाँ क्वेश्चन को ही सॉल्व करते हैं कि कैसे भाई इसकी क्वांटिटी जो होती है वो निकाली जाती है। तो Quantity of Arch जो होती है वो दो फॉर्मूले से निकाली जाती है। दो फॉर्मूले सिंपली मैंने यहाँ पे लिख दिए कि भाई कौन-कौन से वो फॉर्मूले होते हैं जिससे आप Quantity of Arch को फाइंड आउट कर सकते हैं। फर्स्ट वन फार्मूला जो होता है वो होता है ग्यारह बटे सात into S plus T ब्रैकेट में इंटू बी टी, यहाँ पे सॉरी टी दो बार हो चुका है तो बी टी होता है। तो ये फॉर्मूला है। यहाँ पर ग्यारह बटे सात एस जो होता है हमारे पास स्पैन होता है, स्पैन दो मीटर दिया गया है, टी थिकनेस कितनी दी गई है, पॉइंट तीन मीटर दी गई है, इंटू बी टी, बी कितना है, विड्थ कितनी दी गई है, पॉइंट फोर दी गई है, एंड टी पॉइंट थ्री मीटर। तो ये ये बहुत ही इजी फार्मूला है। इस फार्मूले से आप चुटकियों में, यानी कि कहने का मीनिंग ये है कि पॉइंट ट्वेंटी या फिर थर्टी सेकंड में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं इस फार्मूले से। जो सेकंड फार्मूला है वो ये है mean length into T into B. तो मीन लेंथ मैंने आपको बताया थी भाई मीन लेंथ कौन सी होती है। तो देखिए मीन लेंथ यहाँ पर ये होती है, ये मीन लेंथ है हमारी। तो मीन लेंथ के लिए आपको जो क्या क्या चाहिए, आपके पास रेडियस जो होता है आपको वो फाइंड आउट करना पड़ेगा, एंड जो मीन रेडियस होता है वो फाइंड आउट करना पड़ेगा, एम आर जो होता है एंड आर फाइंड आउट करना पड़ेगा मीन लेंथ को फाइंड आउट करने के लिए। तो यहाँ पे फॉर्मूला दिया गया है, मैं आपको बताता हूँ कि भाई एम एल जो होता है वो कैसे फाइंड आउट करना है। तो एम एल जो होता है वो सिंपली होता है two pi two pi two pi into M R बटे टू। तो ये होता है, टू से टू कट गया, हमारे पास पाई एम आर बच गया। ये देखिए ये था, टू से टू कट गया, पाई एम आर हमारे पास बच गया। तो ये तो ये क्या था, मीन लेंथ को फाइंड आउट करने का फॉर्मूला था। टू से टू कट गया था, हमारे पास pi M into M R बच गया। अब हमें एम एंड आर जो है इसको फाइंड आउट करना है। एम आर जो होता है वो किसके बराबर होता है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब सेकंड पॉइंट में यहाँ पे देखिए एम आर जो होता है वो होता है रेडियस इंटू टी का हाफ, यानी कि थिकनेस का हाफ। तो यहाँ पर आर जो है रेडियस हमें फाइंड आउट करना है। रेडियस जो होता है वो होता है half of span, half of span यानी कि स्पैन बटे टू। आर जो होता है वो फाइंड आउट होता है R is equal to span का हाफ, यानी कि टू हमारे पास स्पैन था बटे टू, कितना आएगा वन हमारे पास रेडियस की वैल्यू आ गई है। अब एम आर जो होता है रेडियस इंटू टी का हाफ, तो वन इंटू टी कितना है हमारे पास पॉइंट तीन मीटर है बटे टू, इसका अगर आप करेंगे तो कितना आएगा पॉइंट पंद्रह आएगा, पॉइंट पंद्रह, तो वन इंटू वन पॉइंट पंद्रह, तो कितना आएगा हमारे पास वन पॉइंट वन फाइव हमारे पास एम आर आ चुका है, एम आर आ चुका है। तो मैंने यहाँ पे बताया कि मीन रेडियस जो होता है पाई इंटू एम आर होता है, तो पाई की वैल्यू कितनी होती है, वेरी इंपॉर्टेंट है, पाई की वैल्यू होती है three point one four into M R. हमारे पास कितना आया था अभी एक पॉइंट पंद्रह आया था, फाइंड आउट कीजिए कितना आएगा। तो ये हमने फाइंड आउट किया है तीन पॉइंट चौदह इंटू वन पॉइंट वन फाइव, तो ये हमारे पास कितना आएगा, मीन लेंथ जो है वो तीन पॉइंट इकसठ हमारे पास आ चुकी है, मीन लेंथ तीन पॉइंट इकसठ आ चुकी है। And T and B multiply करेंगे इसमें तो हमारे पास बिल्कुल सही आंसर जो है वो आ जाएगा। अब जो मीन लेंथ है उसको दो फॉर्मूले होते हैं फाइंड आउट करने के। एक तो मैंने आपको ये बता, ये वाला बता दिया, ये वाला फॉर्मूला जो है मीन लेंथ को फाइंड आउट करने का, एक होता है ये वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला। सिंपली आपको क्या करना है कि ग्यारह बटे सात into span plus thickness, span plus thickness आपको कर देनी है। तो पाई ग्यारह बटे सतारह सात जो है इसको करेंगे एंड इसको पहले प्लस कर लीजिए, स्पैन टू था हमारे पास, थिकनेस पॉइंट तीन थी, तो दो पॉइंट तीस आ जाएगा। एंड ये जो है ग्यारह बटे सात जो है इसको अगर आप डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट फिफ्टी सेवन आएगा, वन पॉइंट फिफ्टी सेवन इंटू दो पॉइंट तीस, दो पॉइंट तीस को कीजिए दो पॉइंट तीस, तो तीन पॉइंट सिक्स वन ये हमारे पास मीन लेंथ आ चुकी है। जैसे कि मैंने भी इसके थ्रू भी आपको अभी फाइंड आउट करके बताया कि तीन पॉइंट इकसठ एंड तीन पॉइंट इकसठ इस फॉर्मूले से भी आप मीन लेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं एंड इस फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। अब ये इजी फॉर्मूला है, इसमें सिंपली आपको क्या करना है, विड्थ एंड थिकनेस जो है उसको मल्टीप्लाई कर देना है, हमारे पास आंसर जो है वो आ जाएगा। अब तीन पॉइंट इकसठ इसमें भी आपको कर देना है तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब देखिए मैं यहाँ पे आपको फाइंड आउट कर सक-, करके बताता हूँ क्वेश्चन जो हमारे पास पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन, अ, ये पूछा गया है कि calculate the quantity of brick work in semi circular arch of two metre span, thickness of the arch is point three metre and breadth कितनी है वॉल की, पॉइंट फोर मीटर हमारे पास दी गई है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मैंने आपको सिंपल फॉर्मूले से भी फाइंड आउट करके बताया अभी, एंड इसको दोबारा से मैं फाइंड आउट करके बताता हूँ कि भाई कैसे आपको फाइंड आउट करना है। M L into B into T, ये फॉर्मूला आपको लगाना है तो आप फाइंड आउट कर सकते हैं वेरी वेरी इजी तरीके से।
तो देखिए मीन लेंथ कितनी आई थी हमारे पास, तीन पॉइंट इकसठ आई थी, इंटू बी कितनी थी हमारे पास, बी देगा पॉइंट फोर दिया था एंड थिकनेस पॉइंट थ्री थी। फाइंड आउट कीजिए कितना आएगा, मल्टीप्लाई कीजिए तो zero point four three three two ये हमारे पास आंसर आ गया। देखिए ऑप्शन वन में हमारा आंसर बन रहा है। दूसरे फॉर्मूले से भी हम फाइंड आउट करके बताई थी मैंने आपको। तो दूसरा फॉर्मूला है, बहुत ही इजी फॉर्मूला है। वहाँ पर सिंपली आपको क्या लिखना है भाई, ग्यारह बटे सात span plus thickness and into B T, ये फॉर्मूला है, इजी फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में आपको सिंपली वैल्यू पुटअप कर देनी है, आपका आंसर ऑटोमेटिकली zero point four three three two cubic metre आ जाएगा। दोबारा से आप अभी मोबाइल को पॉज कीजिए और कैलकुलेट कीजिए वैल्यू की आपका आंसर zero point four three three आता है कि नहीं आता है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ ब्रिक्स की बात कर लेते हैं। तो हमारे पास क्वांटिटी कितनी आई है, फोर पॉइंट थ्री थ्री टू। तो एक क्यूबिक मीटर के लिए पाँच सौ ब्रिक्स लगती है, तो मल्टीप्लाई पाँच सौ से आपको कर देना है, तो दो सौ सोलह नंबर ऑफ ब्रिक्स इस आर्क के लिए लग जाएंगी। दो सौ सोलह या फिर सत्रह रख लीजिए, क्योंकि दो सौ सोलह पॉइंट सिक्स आ रहा है। दो सौ सत्रह जो है वो ब्रिक्स लगेंगी इस आर्क के लिए, जो हमने आपको यहाँ पे डायग्राम में बताया गया है। इजी क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन जो है कई बार जो है दिल्ली का जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन बोर्ड है वहाँ पर ये क्वेश्चन जो है पूछा गया बार बार। तो किसी ने मुझसे पूछा तो मैंने इस क्वेश्चन की वीडियो आपको बना दी है इजी वे में। इसके बाद हमारी जो वीडियो आएगी वो दूसरी जो आर्क होगी उसको फाइंड आउट करेंगे, जो कि सेगमेंट आएगी, उसमें सिर्फ क्या होगा कि भाई सिक्सटी डिग्री का एंगल भी होगा उसमें, तो वो क्वेश्चन हम फाइंड आउट करेंगे। जैसे कि क्वेश्चन पूछेगा वो calculate the quantity of brick work in a sixty degree arc over a door with the following data, तो उसको हम फाइंड आउट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो जितने भी भाई आर्क से क्वेश्चन बनेंगे, होती है आर्क, उन सभी की हम आपको जो है वीडियो प्रोवाइड करके देंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करें, ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ।